Hello everyone, I hope you all are doing great. मैं हूं Aditi और स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। गाइज, आज हम सीखने वाले हैं तीन बहुत ही यूजफुल सेंटेंस स्ट्रक्चर्स, जो कि आपको कुछ इन तरीकों के हिंदी के सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलना सिखा देंगे। जैसे कि गलतियां करना तो इंसान की फितरत है, कई लोग भगवान के नाम पर धंधा करते हैं, मेरा फ़ोन तो अभी भी बिल्कुल नए की तरह है। एज यूजुअल पहले हम हर सेंटेंस के स्ट्रक्चर का मीनिंग पहले पता करेंगे कि उसका मतलब क्या है, उसके बाद उसको लेकर सेंटेंसेस बनाने का रूल देखेंगे और उसके बाद एग्जाम्पल्स में सभी स्ट्रक्चर्स के अलग-अलग सेंटेंसेस बनाएंगे भी, जिससे हमको हर एक स्ट्रक्चर बहुत इजीली समझ में आ जाएगा, उसकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और हमें वो याद भी हो जाएगा। चलिए अब और देर नहीं करते, स्टार्ट करते हैं आज के लेसन को और देखते हैं कि आज के तीन सेंटेंस स्ट्रक्चर्स कौन से हैं। आज का पहला स्ट्रक्चर है फितरत होना, प्रवृत्ति होना या फिर आदत होने का। इसको इंग्लिश में बोलने के लिए टेंड टू का यूज़ करते हैं। इसका रूल देखिए, जिसके अकॉर्डिंग सबसे पहले आता है सब्जेक्ट, इसके बाद टेंड्स टू या फिर टेंड टू, इन दोनों में से कोई एक आता है सेंटेंस के सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। अगर सेंटेंस का सब्जेक्ट सिंगुलर है तो आता है टेंड्स टू, जैसे कि she tends to, he tends to. और अगर हमारे सेंटेंस का सब्जेक्ट प्लूरल है तो आता है टेंड टू, जैसे कि I tend to, you tend to, we tend to, they tend to. इसके बाद आती है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और लास्ट में आता है ऑब्जेक्ट। कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं इस पर बेस्ड, जिससे इसका मतलब बिल्कुल क्लियर हो जाए। गलतियां करना तो इंसान की फितरत है या प्रवृत्ति है या आदत है। People tend to make mistakes. People tend to make mistakes. People है यहाँ पर सब्जेक्ट और ये जो सब्जेक्ट है पीपल, ये है प्लूरल, इसलिए टेंड टू आया है इसके बाद। इसके बाद आई है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म सेंटेंस के अकॉर्डिंग, जो कि है यहाँ पर मेक, और लास्ट में आया है मिस्टेक्स, जो कि है यहाँ पर ऑब्जेक्ट। एक और एग्जाम्पल देखिए, बहाने बनाना तो तुम्हारी फितरत है। You tend to make excuses. You tend to make excuses. झूठ बोलना तो उसकी फितरत है। He tends to lie. He tends to lie. यहाँ पर जो सब्जेक्ट है ही, ये है सिंगुलर, इसलिए इसके बाद हमने टेंड्स टू का यूज किया है। एक और सेंटेंस देखिए, भावनात्मक होना तो महिलाओं की फितरत होती है।
Women tend to be emotional. Women tend to be emotional. I hope आपको ये स्ट्रक्चर बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब हमारा नेक्स्ट स्ट्रक्चर है भगवान के नाम पर का, जिसको English में बोलने के लिए in the name of God का यूज़ किया जाता है। इसका रूल देखिए, जिसके अकॉर्डिंग सबसे पहले आता है हमारा मेन सेंटेंस, जो कि किसी भी टेंस में हो सकता है, और इसके बाद आता है in the name of God. Examples देखिए, भगवान के नाम पर झूठ मत बोलो। Don't lie in the name of God. Don't lie in the name of God. यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हमारा मेन सेंटेंस आया है झूठ मत बोलो, इसकी English ट्रांसलेशन डोंट लाई, और इसके बाद आया है in the name of God, जिसका मतलब है भगवान के नाम पर। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, वे भगवान के नाम पर चंदा मांगने आए थे। They came to ask for donation in the name of God. They came to ask for donation in the name of God. भगवान के नाम पर कई लोग धंधा करते हैं। Many people do business in the name of God. Many people do business in the name of God. और अगर बोलना हो कि भगवान के नाम पर पूजा पाठ चल रहा है, तो इसको बोलेंगे worship is going on in the name of God. Worship is going on in the name of God. Third और लास्ट स्ट्रक्चर है आज का बिल्कुल नए की तरह का, जिसको English में बोलने के लिए इन मिंट कंडीशन इस फ्रेज का यूज किया जाता है। रूल देखिए इसका, जिसके अकॉर्डिंग सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद सेंटेंस के सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आती है, जैसे कि is, am, are, was, were, will be, do, does, और लास्ट में आता है इन मिंट कंडीशन। एग्जाम्पल्स देखते हैं कुछ। मेरी किताब अभी भी नए की तरह है, मतलब बिल्कुल नए जैसी है। My book is still in mint condition. My book is still in mint condition. उसकी बाइक बिल्कुल नए की तरह थी। His bike was in mint condition. His bike was in mint condition. गाड़ी बिल्कुल नए की तरह होनी चाहिए। The car should be in mint condition. The car should be in mint condition. क्या कूलर बिल्कुल नए की तरह है? Is the cooler in mint condition? Is the cooler in mint condition? ये सेंटेंस है इंटेरोगेटिव में, मतलब क्वेश्चन वाली फॉर्म में, इसलिए हेल्पिंग वर्ब से स्टार्टिंग करी है, जो कि सेंटेंस के अकॉर्डिंग है इज। इसके बाद सब्जेक्ट आया है द कूलर और इसके बाद आया है in mint condition.
So guys, ये थे आज के तीन एडवांस स्ट्रक्चर्स। अब आपकी स्क्रीन पर जो ये तीन सेंटेंसेस हैं ये इन्हीं स्ट्रक्चर्स पर बेस्ड हैं। अगर आपको ये सभी क्लियर हो गए हैं तो इनको ट्रांसलेट कीजिए English में। बताइए मुझे कि किस वाले सेंटेंस को किस वाले स्ट्रक्चर से हम ट्रांसलेट करेंगे।
और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ वाले बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे आपको मेरी रोज़ आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन बिल्कुल टाइम पर मिलेंगी। चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।